Good afternoon everyone, welcome back to Manisha ma'am's class. कितने बजे हैं? दो तो बज गए हैं ना, तो फिर किस बात की देरी है? हर रोज दो बजे जब आपको पता है कि मनीषा मैम आ जाती है तो पढ़ाई करनी होती है ना, है ना? तो पढ़ाई करेंगे। और हम लोगों का क्या टॉपिक चल रहा है? हम लोग पढ़ रहे हैं IDIOMS AND PHRASES VERB, है ना? ठीक है, हमने दो क्लासेस ले लिया, हमने नए नए तरीके सीखे हैं कि हमें अपनी english की वोकैबुलरी कैसे बढ़ानी है, क्या वर्ड्स यूज करने हैं। ठीक है, बढ़िया। फिर अब आप मुझे बताओ कि ये IDIOMS होते क्या हैं? मैंने आपको बताया था ना क्या होते हैं, मैं बताती हूँ, फिर बताती हूँ। अगर आप भूल गए हो तो मैं फिर बताऊंगी, मनीषा मैम बाज नहीं आएगी जब तक नहीं बताएगी, जब तक आपको ढंग से नहीं पढ़ाएगी या फिर बार बार आपको रिपीट चीजें नहीं कराएगी, तो फिर आप बोलोगे मैम मैं भूल गया था, आपने सिर्फ एक बार ही पढ़ाया था ना, इसलिए इसीलिए मौका तो देना ही नहीं है बच्चों। ठीक है, तो चलो देखो IDIOMS क्या होते हैं हमारे, हमारे ना जो IDIOMS होते हैं, क्विज स्टार्ट होगा लेकिन पहले मैं आपको बताऊंगी जो IDIOMS होते हैं वो हमारी english क्या करते हैं, थोड़ी हाईफाई करते हैं, वोकैबुलरी बढ़ाते हैं। हम लोग IDIOMS में जो बोलते हैं, ठीक है, जो बोलते हैं उसका मतलब कुछ और होता है। मैंने बोला, मैंने बोला कुछ, मैंने जो भी बोला, मैंने बोला हिट द बुक, तो क्या आप बुक को हिट करोगे? तो क्या आप बुक को हिट करोगे अगर मैंने आपको बोला हिट द बुक? नहीं। फिर आप क्या करोगे? हिट द बुक मतलब तो होता है कि पढ़ाई होती है ना, हाँ होती है। तो इसीलिए आप लोगों का काम क्या है, आप लोग, हम लोग जब भी IDIOMS यूज करते हैं हम बोलते हैं कि जो भी बोलना उसका मतलब कुछ और होना। बहुत सिंपल है, बहुत इजी होते हैं IDIOMS. अगर एक बार समझ आ गए और अपनी english एकदम तोड़ फोड़ करनी है, मतलब लड़ाई वड़ाई नहीं, टूटा फूटी नहीं, अगर आप लोगों को अपनी english एकदम मस्त करनी है, एकदम अच्छी करनी है ना, तो आप लोगों को क्या करना है, IDIOMS का यूज करना है। कैसे करना है, जैसे मनीषा मैम बता रही है वैसे करना है। ठीक है, तो उसी के साथ हम आते हैं क्विज के साथ, है ना। तो चलो पहला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने। अरे आ गया, आ गया, आ गया, आ गया। <laughs> All in the same boat. अब बताओ इसका मतलब क्या होगा? ए बी सी डी क्या होगा? जल्दी जल्दी बताओ।
Everyone facing some challenges to avoid talking, doing something special, traveling on same vehicle. जल्दी जल्दी बता दो करेक्ट आंसर क्या है, बताइए बताइए, परेशान नहीं करूंगी। चलो उसी के साथ हम आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये रहा next question, sorted out. Sorted out का मतलब क्या है बताओ? कॉन्फ्लिक्ट होता है, सपोर्टेड होता है, एक्साइटेड होता है, रिजॉल्व्ड होता है। बताइए, देखो अच्छे अच्छे से सोच समझ के बताना, क्योंकि सॉर्टेड आउट का मतलब क्या है, क्योंकि लिखा कुछ है बोलता कुछ है, क्या है मतलब क्या है। चलो खत्म होता है हमारा टाइम, उसी के साथ हम स्टार्ट करते हैं हमारा एक्सप्लेनेशन। ठीक है, एक्सप्लेन करेंगे आप लोगों को, क्विज को एक्सप्लेन करेंगे, है ना। अब एक बात बताओ, मैंने आपको भी बताया था ना, जो हमारी IDIOMS होते हैं वो आपका वोकैबुलरी एनहांस करता है। एक और चीज आपको याद रखनी है, जब भी हमारा इडियम होगा, ठीक है, जो भी हमारे IDIOMS होंगे, हम्म, वो ना हमेशा फिक्स रहेंगे बच्चों। ये अगर सेम बोट है, अगर all in the same boat है, तो ये बोट का बोटिंग नहीं होगा, ये बोट का बोटर नहीं होगा, ये एकदम गलत हो जाएगा अगर हम इनमें कुछ भी चेंजेस लाएंगे। ये फिक्स्ड होते हैं। ये क्या होते हैं? ये फिक्स्ड होते हैं। इसको क्वेश्चन को समझते हैं। All in the same boat मतलब एक ही, सबसे एक ही बोट में है, सब लोग एक ही बोट में हैं। तो एक ही बोट में होना मतलब क्या? मतलब कि वो किसी, बोल तो ये रहा है किसी पानी में होंगे और पानी में सब एक ही बोट में बैठे हैं। ठीक है, बैठे हैं तो हम क्या करें बोलो? आप तो यही बोलोगे ना कि मैम हम क्या करें, सब सेम बोट में बैठे हैं तो। अच्छा, कभी नैनीताल गए होंगे तो आप लोग अपने मम्मा के साथ बोट में बैठे होंगे, तो आप तो वही समझोगे कि सेम बोट मतलब कि हम एक ही बोट में बैठना। लेकिन इसका मतलब क्या होता है, हम कब यूज करते हैं? चलो एक एग्जांपल देते हैं। आप और आपकी फ्रेंड का पेपर था, आप और आपकी फ्रेंड का पेपर था, एग्जाम था, और आप दोनों ने पढ़ाई नहीं करी, और आप दोनों ने पढ़ाई नहीं करी, फिर उसके बाद आप आपकी फ्रेंड जो है बोलती है यार we haven't studied, we haven't prepared, we both are sailing, we both are in the same boat. हम एक ही बोट में, एक ही प्रॉब्लम है कि हम दोनों ने नहीं पढ़ा, है ना। तो मतलब प्रॉब्लम में है, सेम प्रॉब्लम में होना। तो चलो अब बताओ, ऑप्शन है एवरीवन फेसिंग सेम चैलेंजेस, हाँ। टू अवॉइड टॉकिंग, गलत। अवॉइड टॉकिंग क्या होता है इसमें? मतलब बात करना, अवॉइड करना, ना बात करना, वो तो गलत हो जाएगा। डूइंग समथिंग स्पेशल, कुछ बहुत अलग करना, गलत। या फिर ट्रैवलिंग ऑन सेम व्हीकल, कि same vehicle, scooty, car, bus, truck में ट्रैवल करना, नहीं बच्चों, ये भी गलत। करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा? <clears throat> सॉरी, करेक्ट आंसर हमारा होगा option number A. Option number A is the correct answer, है ना। फिर चलो उसी के साथ हम आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाँ, सॉर्टेड आउट। सॉर्टेड आउट मतलब क्या? अच्छा एक बात बताऊं, जब मैं स्कूल में थी ना बच्चों, लाइव एग्जांपल देने में ना बड़ा ही मजा आता है मनीषा मैम को। जब मैं स्कूल में थी ना, या फिर जब मैं कॉलेज में थी, तो ना जब हमारी लड़ाई हो जाती थी, अब देखो स्कूल में तो फ्रेंड्स के साथ ऐसे बहस हो ही जाती है ना, लड़ाई वड़ाई हो ही जाती है। तो ना बाद में क्या हुआ, एक बार ना मैं ना बैठी हुई थी और मेरी ना किसी से बहस हो गई, लड़ाई हो गई, गलत बात है, लेकिन ना फिर बाद में ना को मेरी बेस्ट फ्रेंड आ गई देखने कि अरे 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 क्या हुआ क्या हुआ, मैंने कहा सब सॉर्टेड है, सब सॉर्टेड है, सब ठीक हो गया, सब सॉर्ट आउट हो चुका है। ये सॉर्ट आउट के मतलब से मैंने क्या कहा, क्या समझाने की कोशिश करी मैंने अपनी फ्रेंड को कि सब सॉर्ट हो चुका है, सब सॉर्ट आउट हो गया है, कि कुछ ठीक हो गया है या लड़ाई हो गई है या किसी ने मेरा को चाटा मार, मतलब क्या है इसका मतलब सॉर्ट आउट हो गया। देखो ए ऑप्शन है कॉन्फ्लिक्ट, मतलब लड़ाई। क्या सॉर्ट आउट हो जाना मतलब होता है लड़ाई? नहीं। क्या सॉर्ट आउट मतलब होता है सपोर्ट करना? नहीं। क्या सॉर्ट आउट मतलब होता है एक्साइटेड होना? वू! नहीं। या फिर होता है रिजॉल्व करना। रिजॉल्व करना इज द करेक्ट आंसर। तो option number D, option number D is the correct answer. ये क्लैपिंग, ठीक है। चलो फिर अब हम आते हैं, आपको समझाते हैं। अब देखो मैंने आपको क्या बताया था, ये याद रखना है आपको, फिक्स्ड, फिक्स्ड ग्रामर। ग्रामर क्या होती है हमारी? फिक्स होती है।
ठीक है, और क्या होता है, वोकैबुलरी एनहांस करती है, मतलब बढ़ाती है, ठीक है, आपकी स्पीच अच्छी करती है, speech, speech communication skills, speech skills अच्छे होते हैं। तो IDIOMS बहुत अच्छे होते हैं। हाँ, लिटरल मीनिंग डिफरेंट होता है, जो हम बोलते हैं ना वो डिफरेंट, जो बोलते हैं उसका मतलब कुछ और ही कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी मैंने आपको बोला था ना all in the same boat, अगर all in the same boat है, ये हमारा IDIOM है, तो अगर ये बोट है हमारी बच्चों, ठीक है, ये अगर हमारी बोट है, सब एक ही बोट में है और इधर पानी है, ठीक है, यहाँ पर पानी है और सब इधर एक ही बोट में है, तो मतलब सब एक ही प्रॉब्लम में है, पानी से तो कोई भी नहीं निकल सकता ना वहां पर से। चलो अब हम बोलते हैं कॉल इट अ डे। अच्छा, आप लोग ना ये बहुत यूज कर सकते हो, आपकी मम्मा को बताना, मम्मा भी यूज कर सकती है, मम्मा को भी याद आ जाएगा ये। मतलब स्टॉप वर्किंग ऑन समथिंग, किसी चीज पर रुक जाना, मतलब कुछ कर रहे हो, काम कर रहे हो, आप बोल रहे हो कॉल इट अ डे यार। बताऊं कैसे? फॉर एग्जाम्पल आप दोनों फ्रेंड्स हो कोई भी, और आप दोनों ना सुबह से प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो, सुबह से किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो। हमारा होता है ना साइंस प्रोजेक्ट, हमारा English प्रोजेक्ट, Maths प्रोजेक्ट, ठीक है, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स होते हैं। आप दोनों काम कर रहे थे और आप सुबह से इतना काम कर रहे हो और आपकी मम्मा आती है, वो देखती है कि बहुत थक गए हो आप लोग। फिर मम्मा आती है और मम्मा बोलती है, ओ सॉरी बच्चों, चिल्ड्रन, क्या बोलती है, children, you both children, you both look, अच्छी हैंडराइटिंग, अच्छी हैंडराइटिंग में लिखेंगे, you both look tired, I believe you should call it a day. मतलब तुम दोनों बहुत टायर्ड लग रहे हो, मुझे तो ऐसा लगता है तुमको कॉल इट, मतलब you should call it a day. मतलब अच्छा, कॉल इट अ डे का मतलब वैसे जो हम लिख रहे हैं उसका मतलब तो कुछ और होता है ना, उसका मतलब तो कुछ और होता है। कॉल इट अ डे हो गया, जैसे कि आपने कॉल करा डे को, कॉल इट अ डे, इसको दिन बोलो। किसको? रात को दिन बोले क्या, या दोपहर को दिन बोले, या फिर सुबह को दिन बोले, क्या बोले? पेन को दिन बोल देते हैं। इट तो कुछ भी हो सकता है ना, call it a day. Pen को भी डे बोल सकते हैं, रिमोट को भी डे बोल सकते हैं, मुझको भी क्या डे बोल सकते हैं? मैं दिन हूं। <laughs> नहीं, ये जो बोल रहे हैं वो तो गलत हो जाएगा बच्चों। तो इसका मतलब ये IDIOM है, मतलब कॉल इट अ डे कह रहा कुछ है, लिख कुछ रहा है, बोल कुछ रहा है, समझ में कुछ और आना है हमको। तो कॉल इट अ डे मतलब किसी चीज पर जिस पर भी काम कर रहे हैं उस पर रुक जाना। तो मम्मा ने क्या बोला जब हम दोनों प्रैक्टिकल फाइल बना रहे थे, you both look tired, I believe you should call it a day. समझ आया? आप लोग ऐसे यूज कर सकते हो, बहुत इजी था। अब मेरा फेवरेट वाला आएगा, हिट द बुक्स, मारो बुक्स को, पुश पुश, ऐसे मार सकते हैं ना बुक्स को। आप लोग तो यही चाहते हो ना। इतने क्यूट से बेबी को देखो, ये देखो फोटो में बहुत क्यूट है ना। ये देखो क्या कह रहे हैं, हिट द बुक्स, वो अपने ऐसे ताकत दिखा रहे हैं और बुक्स यहाँ रख रखी है। तो वो क्या कह रहे हैं कि हिट द बुक्स, बुक्स को मारो। तो क्या इसका मतलब ये होता है कि बुक्स को मारो? क्योंकि लिखा हुआ तो यही है हिट द बुक्स, तो आप बुक्स को मारोगे? विद्या पता है ना क्या होती है? विद्या मतलब पढ़ाई। ए विद्या नाम भी हो सकता है, कोई नहीं, लेकिन हम पढ़ाई की बात कर रहे हैं। तो हिट द बुक्स, तो पढ़ाई करेंगे, विद्या को कभी नहीं मारेंगे। विद्या कसम खाओ। अच्छा, एक आपने कभी कोर्ट में गए होंगे तो आपको, आपने मूवीज देखी होगी, तो वो बोलते हैं विद्या, मैं विद्या पर हाथ रखकर मैं शपथ खाता हूँ कि मैं जो कहूंगा सच कहूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा। मूवीज देखते हो, पिक्चरें, हाँ, तो उसमें ना ऐसे आता है। तो बच्चों हमारी विद्या इतनी पवित्र होती है, इतनी प्योर होती है, तो क्या हमको हिट द बुक्स जो ये कह रहे हैं, हमें बुक्स को मारना चाहिए? नहीं मारना चाहिए, है ना, नहीं मारना चाहिए ना। तो लेकिन इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब कितना ऑपोजिट होता है। कह लिख रहा है कि मारो बुक्स को, लेकिन बोल रहा है कि पढ़ो। ये पसंद नहीं आएगा वैसे आप लोगों को, आप लोग बोलोगे मैं कभी यूज नहीं करूंगा इसको, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हिट द बुक्स मतलब पढ़ाई करो, टू स्टडी। जैसे मम्मा बहुत गुस्से में है, मैं तो इस बच्चे को ही देखती जा रही हूँ बच्चों, बहुत क्यूट है ना। चलो अब मम्मा बोलती है, मम्मा क्या बोलती है कि Your exams are approaching and you both are not studying. Go and just hit the book. Go and hit the book. Go and hit the books. ऐसे बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? एग्जाम्पल कैसे यूज कर सकते हैं? देखो, योर ऐसे बोलते हैं, सैंडी, कोई भी नाम ले सकते हैं ना, मैम तो अजीब अजीब नाम वैसे ही लेती है, ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे टॉमी बोलते हैं, चलो आज, ठीक है, Tommy your exams are approaching, your exams are approaching, go and hit the books right now. क्या एग्जाम्पल लिया है मैम ने? Tommy your exams are approaching, full stop, go and hit the books right now. मतलब वो क्या कह रहे हैं, तुम्हारे एग्जाम्स आ रहे हैं, ठीक है टॉमी तुम्हारे एग्जाम्स आ रहे हैं, ठीक है, जल्दी से जाओ और पढ़ने लग जाओ अभी के अभी, ठीक है ना। एक और एग्जाम्पल दूं, एक और एग्जाम्पल देती हूँ, ये एग्जाम्पल वन हो गया। कुछ भी यूज कर सकते हो आप लोग, कभी भी कैसा भी यूज कर सकते हो सेंटेंस, आपकी मर्जी है। My final exams are coming. I can't join you at the theater because I have to hit the books. समझ आया मैंने क्या लिखा? माई, मेरे फाइनल एग्जाम्स आ रहे हैं, मैं आप लोगों के साथ थिएटर नहीं जा सकता हूँ, वैसे भी कोविड चल रहा है, जाएगा भी तो कोरोना हो जाएगा, ठीक है। तो वो क्या कहता है, my final exams are coming, I can't join you at the theatre, मैं आपको ज्वाइन नहीं कर सकता थिएटर पर क्योंकि मेरे को पढ़ाई करनी है, because I have to hit the books. समझ आया? बहुत इजी था ना। उसी के साथ हम आते हैं बच्चों एक और क्विज पर। सेकंड क्विज आ गया है, तो चलो विंटर्स आ ही गई है तो एक कॉल हो जाए, you scream, we scream, we all scream, I scream. चलो आ जाओ, पहला क्वेश्चन ये रहा। Without a doubt, no idea, for certain, without knowledge, all of the above. जल्दी जल्दी बता दो कि करेक्ट आंसर क्या है।
उसी के साथ हम आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये रहा next question, a gala day. Harry Potter देखिए, उसमें आता है word gala. A day of festivity, a day of brief, a rainy day, none of these. बताओ। चलो चलो, कहाँ एक्सप्लेनेशन ब्रेक पर आ जाओ। चलो आते हैं हमारे क्विज टाइम पर, है ना? आ चुके हैं मैम, कितनी बार बताओगे? ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। ये लो पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने अब एक्सप्लेन करते हैं। विदाउट अ डाउट। ये विदाउट मतलब विदाउट अ डाउट क्या होता है ये? अच्छा, डाउट मतलब कोई शक, <laughs> कोई शक ऐसे बोलते हैं ना, कोई शक है क्या? तो वो कह रहे हैं विदाउट अ डाउट मतलब बिना कोई शक के। <laughs> ए ऑप्शन है नो आइडिया, ए ऑप्शन है नो आइडिया मतलब कोई आइडिया नहीं है, कोई आइडिया नहीं है। आइडिया का मतलब क्या होता है? एयरटेल आइडिया वाला कि आइडिया? आइडिया का मतलब क्या होता है? आइडिया का मतलब आप बताओ क्या होता है? आइडिया का मतलब क्या होता है? जल्दी जल्दी बताओ।
अच्छा अच्छा, बिल्कुल सही बच्चों, वो गीता होती है, सही कह रहे हो मैम भी ना विद्या बोल रही, चलो ठीक है, विद्या तो वि-, मतलब विद्या और गीता बात तो एक ही है ना। <laughs> चलो ठीक है, थैंक यू। अच्छा अब आप सुनो, विदाउट अ डाउट मतलब देखो नो आइडिया मतलब कोई त-, आई, मतलब वो नहीं है। आइडिया को Hindi में क्या बोलेंगे बच्चों? मैम बिना Hindi आइडिया, आइडिया इन Hindi मैं बताती हूँ आपको, अभी अभी सोच के बताते हैं क्या होता है आइडिया इन Hindi क्या होगा। सोचते हैं सोचते हैं सोचते हैं, मतलब विचार है ना, विचार होगा, हाँ, कि कोई विचार नहीं है इस बात का, है ना। ये तो गलत हो गया, देखते ही गलत हो गया ये तो, मतलब फिर या फिर हो गया फॉर सर्टेन। अच्छा मैम सर्टेन का मतलब क्या होता है? मैम सर्टेन का मतलब क्या होता है? सर्टेन मतलब होता है श्योरिटी, मतलब श्योरिटी, ठीक है। अच्छा विदाउट नॉलेज, बिना किसी नॉलेज के, बिना किसी नॉलेज के, या फिर ऑल ऑफ द अबव। बच्चों नो आइडिया तो होगा नहीं, विदाउट नॉलेज भी नहीं होगा, ऑल ऑफ द अबव नहीं होगा। जब हमने बोला विदाउट डाउट मतलब बिना कोई शक के, बिना कोई डाउट के, तो क्या होगा उसका मतलब हमारा होगा मतलब कुछ सर्टेनिटी है, मतलब कुछ फिक्स्ड है चीजें, कुछ श्योरिटी होगी, है ना। तो अगर कुछ श्योरिटी होगी तो सर्टेन का मतलब भी हमारा क्या होता है, श्योरिटी होती है। तो करेक्ट आंसर बच्चों क्या है? करेक्ट आंसर है बच्चों option number B. Option number B is the correct answer. Stars and smiley, ठीक है। चलो आते हैं अ गाला डे। अच्छा पता है कॉलेजेस में क्या होता है, जो इंडिया के बाहर जो कॉलेजेस होते हैं ना, वहां पर एक गाला डे भी होता है। गाला डे पर सब वहां पर पता है क्या करते हैं, वहां पर सब ऐसे एकदम तैयार व्यार होकर सब डांस करते हैं, मतलब पार्टी मनाते हैं, जश्न मनाते हैं, है ना, पार्टी मनाते हैं, जश्न मनाते हैं। तो अब बताओ, इधर हमारे पास ए ऑप्शन है अ डे ऑफ फेस्टिविटी, बी है अ डे ऑफ ब्रीफ, सी है अ रेनी डे। गाला डे कोई बारिश का दिन या फिर अ डे ऑफ ब्रीफ लंबा दिन, क्या छोटा दिन क्या है, नहीं, नन ऑफ दिस गलत। करेक्ट आंसर होगा डे ऑफ फेस्टिविटी। तो option number A is the correct answer बच्चों, ठीक है। Option number A is the correct answer with stars for my shining stars.
आ जाओ, हिट द सैक। देखो कितना क्यूट पपी है ना, सो रहा है। पहले मैंने आपको पढ़ाया हिट द बुक्स, तो वो पढ़ने लग गया। <laughs> फिर पढ़ने के बाद मैंने आपको बोला हिट द सैक, वो पढ़ते पढ़ते सो गया। <laughs> मैम आप हमें क्या पढ़ा रहे हो, आप हमें गलत चीजें पढ़ा रहे हो क्या? नहीं बच्चों, मैं गलत नहीं पढ़ा रही हूँ, लेकिन आप लोगों को IDIOMS पढ़ाने की कोशिश कर रही हूँ, इंटर रिलेट कराने की कोशिश कर रही हूँ। कैसे? पहले मैंने आपको पढ़ाया हिट द बुक्स, पहले मैंने आपको पढ़ाया hit the books. Hit the books मतलब कि हमने पढ़ाई करी, हमने क्या करी, हमने पढ़ाई करी कि पढ़ाई करो, टू स्टडी। फिर उसके बाद मैंने आपको बोला hit the sack, hit the, अच्छा सैक मतलब क्या होता है? अच्छा कभी आपने वो ढेरी देखी है, बोरी देखी है? बोरी कभी घर में मम्मी ने कभी आटा मंगवाया हो, है ना, आटा मंगवाया तो वो बोरी में आता है ना, एक बड़ी सी बोरी, मतलब अगर मम्मा कम लाती है, बारी बारी लाती है तो वो अलग बात है, है ना। कुछ लोग क्या करते हैं बच्चों, ढेर सारा महीने दो महीने का एक साथ ले आते हैं, तो वो जब महीने दो महीने का आटा होता है तो वो ऑफकोर्स पूरे बोरी में होता है, सैक में होता है। तो यहाँ पे बोल रहे हो सैक को मारो, हिट द सैक मतलब क्या हुआ कि वो जो बोरी है उसको पंच करो, उसको मारो। ये मैंने बोरी बनाई है बच्चों, ठीक है। ये जो बोरी है उसको क्या करना है, उसको आपको मार, मतलब पंच करना है, हिट करना है। अब आपको बोल तो रहे हैं हमें बोरी मारने के लिए, हिट करने के लिए मार, मारो, पंच करो, पंच करो, लेकिन ये फोटो तो कुछ और ही कह रही है। मैम ने गलत वलत फोटो तो नहीं लगा दी? नहीं, मैम ने सही लगाई है, आपको समझ, आपने समझने में गलती करी है। क्यों? क्योंकि हिट द सैक मतलब सो जाओ, बहुत थक गए अब सो जाते हैं। जैसे सैक होता है एकदम आटे को ऐसे करोगे, मारोगे फश, कोई भी बोरी को मारोगे एकदम वो फ्लफी सी होती है, एकदम ऐसे घुस जाएगी ना, घुसेगी कि नहीं घुसेगी? मैम पर आपको हंसना नहीं है, क्योंकि मैम एक तो एक्सप्रेशंस के, मतलब आपको एक्शंस के साथ समझाती है ना, इसीलिए समझाती है जिससे आपको अच्छे से समझ आए, वरना ऐसे खड़े होकर समझाऊंगी ना फिर आप बोर हो जाओगे और करते रहोगे। चलो तो बच्चों, तो हिट द सैक वो कह रहा है कि हिट करना है, पंच करना है कोई भी बोरी को, चाहे उसमें आटा हो चाहे कुछ भी हो। लेकिन इसका लिट मतलब मतलब क्या होता है? बोलते तो है मैं जो है हिट द सैक, लेकिन इसका मतलब क्या होता है? मतलब होता है गो टू बेड, कि अब चल सोते हैं, बहुत हो गया, अब क्या करना है, सोते हैं। एग्जाम्पल दूं क्या? मैम दे दो प्लीज, दे दो मैम प्लीज, दे रही हूँ, दे रही हूँ, दे रही हूँ। <laughs> ऐसे रोया मत करो आप लोग, ठीक है।
I must hit the sack. I must hit the sack now. अभी समझाऊंगी क्या लिख रही हूं मैं, ठीक है। I must hit the sack now. I am very tired. कह रहा है कि अब मैं बेड पे हिट कर रहा हूं, मतलब बेड पर अब मैं जा रहा हूं, सोने जा रहा हूं। I am going to bed because I am very tired. I am very tired. I must hit the sack now. I am very tired. ठीक है बच्चों, देखो वो पपी पढ़ते पढ़ते सो गया है, कितना क्यूट पपी है ना। चलो उसी के साथ हम आते हैं हमारे नेक्स्ट। देखो कितना मस्त फोटो है ये, जल्दी जल्दी देखो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आप लोग इसे बहुत ज्यादा यूज कर सकते हो, आज का टाइम ही ऐसा है। Stab someone in the back. Stab मतलब क्या होता है? चाकू लिया, ये चाकू है, है ना, एकदम चाकू फट मार दिया। और ये क्या कह रहा है? Stab someone in the back मतलब पीछे मार दिया, चाकू से पीछे मार दिया, बैक में चाकू घुसा दिया। ये रहा चाकू और पीछे से मार दिया। कितनी गलत बात है, कह तो ये यही रहा है, वो कह रहा है stab someone in the back. Oh my God, हमको ये गलत सिखा रहा है IDIOM, हमें बोल रहा है कि हमें पीछे से किसी को चाकू मार देना चाहिए। कितना गलत है ना बच्चों ये। तो मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको बताया था कि जो हमारा IDIOM होते हैं ना, IDIOMS होते हैं, वो क्या करते हैं, वो हमको बोलते, लिखा हुआ कुछ होता है लेकिन मीनिंग उसका कुछ और होता है, उसका मीनिंग कुछ और होता है। तो आपको क्या करना है, हैं? आपको कुछ नहीं करना है, आपको इसका मतलब समझना है। टू हर्ट समवन मतलब किसी को दुख पहुंचाना, किसी को दुख पहुंचाना, किसी को धोखा देना, ठीक है। Stab someone in the back. अच्छा एक बात बताती हूँ, अम, जैसे आपको पता है कि मैम आपको लाइव एग्जांपल्स देती है, है ना, आपको पता है कि मैम आपको लाइव एग्जांपल्स देती है, तो आपको आज एक और लाइव एग्जांपल दें। जैसे फॉर एग्जांपल आपकी कोई फ्रेंड है, होगी, है ना, या फिर आपका, आप, या फिर आपको किसी फ्रेंड ने आपको धोखा दिया, या फिर आपको किसी फ्रेंड ने हर्ट करा, तो आप, और आपने फिर किसी और को बताया, तो आप बोलो, आप पैसे बोलोगे, you know my best friend stabbed me in the back, मतलब उसने मुझे पीछे से मेरे धोखा दे दिया, उसने मेरे पीछे से मुझको क्या दे दिया, धोखा दे दिया।
तो stab someone in the back आप भी यूज कर सकते हो जब आपकी किसी, तो एग्जाम्पल दे दूं, एक एग्जाम्पल बनता है, देखो एक एग्जाम्पल तो बनता है ना बच्चों। Did you hear, did you hear Rita stab नहीं मैम, स्टैब, बच्चों गलती से बी का वो ऊपर हो गया। Rita, Rita stabbed her best friend in the back. मतलब उसने धोखा दिया, रीटा ने अपनी बेस्ट फ्रेंड को क्या दिया, धोखा दिया। समझ आया? ठीक है मैम, आ गया। तो ये आपको याद करने हैं, ये आपको अच्छे से क्या करने हैं, आपको यूज करने हैं, याद करने हैं। अब देखो सिट टाइट, सिट टाइट क्या होता है, मतलब अब देखो फोटो देखो, एकदम टाइटली बैठना है। सिट टाइट का मतलब तो यही है ना कि एकदम टाइटली बैठना है ना, क्या कि एकदम टाइटली बैठना। टू वेट पेशेंटली, इसका मतलब क्या होता है कि वेट करना patiently and take no action until you hear otherwise. आराम से बैठना है ना, and take no action until you hear otherwise. मतलब वेट करना, पेशेंटली वेट करना, शांति से किसी चीज का वेट करना। To wait patiently. Sit tight मतलब तो ये तो ये हो गया कि आपके पास जब जगह नहीं, आप एकदम ऐसे सिट टाइट होकर बैठे हुए हो, प्रॉब्लम हो रही है, फंस रहे हो, वो बैठना ही क्यों है वैसे, लेकिन ये बोल तो हमें वही रहे करने के लिए बच्चों, है ना, ये बोल तो हमको वही रहे, एकदम टाइट वे में अपनी बॉडी को एकदम टाइट करके बैठना। क्यों बैठना है ऐसे, नहीं बैठना, बोल रहा है ये, लेकिन उसका मतलब कुछ और है, बोला था ना IDIOMS पढ़ रहे हैं। तो सिट टाइट मतलब हमको वेट करना पेशेंटली। एग्जाम्पल देती हूँ, ऐसे देखते हैं, इधर लिखते हैं example. Hello sir, when will you declare the results? क्या आप रिजल्ट्स कब डिक्लेयर करोगे? ऐसे ही तो आप क्या बोलोगे? सर क्या बोलते हैं? बच्चों, बेटा, you will have to sit tight, you will have to sit, you will have to sit tight until I declare the results. वो कहता है हेलो सर, आप कब डिक्लेयर करने वाले हो रिजल्ट? वो कहते हैं, यू, वो कहता है फिर you will have to wait, you will have to sit tight, आपको वेट करना पड़ेगा patiently until I declare the results, है ना? आया समझ? बहुत सही है, इजी है बच्चों, IDIOMS बहुत इजी होते हैं। कल तो हम लोग सारे रिवाइज करने वाले हैं, जितने अभी तक हमने पढ़े हैं ना, हम ऑल-, जितना हो सकेगा उतने रिवाइज करेंगे। पिच इन, अच्छा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पिच इन, डच, पिच। अच्छा अब देखो, अभी ना फॉर एग्जांपल आप किसी कंपनी में काम करने लग गए हो, आपके बॉस बोलते हैं, आप अगर, आप अगर हो, अ, कोई कंपनी है आप लोग, और आप लोग ना लोगों को अपने पास बुला लेते हो, वो जिससे आप लोगों के साथ वो मिल जाए, ठीक है। एयरटेल को पिच कर लो, जियो को पिच, जियो बोलता है, जियो बोलता है, जियो तो आजकल सबसे इन है, तो क्या करते हैं, जियो बोलते हैं चलो एयरटेल को पिच कर लेते हैं, चलो आइडिया को पिच कर लेते हैं, चलो इसको पिच कर लेते हैं। मतलब पिच इन का मतलब क्या होता है? मतलब किसी को किसी चीज में ज्वाइन कराना। आप किसी कंपनी में काम कर रहे हो फॉर एग्जाम्पल, और आप क्या हो, आपने किसी कंपनी में ब्रांड लेकर आना है, तो आप बोलो कि हम एडिडास को पिच कर लेते हैं, इसी में ही बुला लेते हैं, इन्हें बोलते हैं हमारे साथ ज्वाइन कर लें, ठीक है। अब आप फॉर एग्जाम्पल, अब हम तो कंपनी वंपनी ब्रांड वाले, हम तो बच्चे हैं, हम कहाँ यूज करेंगे मैम ये, तो चलो वो भी एग्जाम्पल दे देते हैं। एग्जाम्पल दूं, देखो फॉर एग्जाम्पल क्लास में ग्रुप स्टडी कर रहे हो, ठीक है, क्लास में ग्रुप स्टडी कर रहे हो, या फिर आपके फ्रेंड का बर्थडे है, चलो ये फ्रेंड का बर्थडे लेते हैं, ये ज्यादा हाँ आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग है ना। फ्रेंड का बर्थडे है, हम्म, और आप लोगों को पार्टी करनी है, लेकिन जिसका बर्थडे है उसके पास नहीं है, <laughs> ठीक है, नहीं है पैसा, क्या करें, पार्टी तो बनती है, साल में एक दिन आता है, तो हम क्या बोलेंगे, फ्रेंड्स बहुत अच्छे हैं उसके, उसने बोला कि अरे यार if you don't have money okay it's okay, we all friends will pitch in, समझे, मतलब मिला लेंगे, पैसे कंट्रीब्यूट कर लेंगे, इकट्ठे कर लेंगे।
चलो लिखते हैं, यही वाला एग्जाम्पल देते हैं, जिंदगी भर याद रखोगे और यूज भी कर लेना। ऐसी चीजें ही पढ़ानी चाहिए जो बच्चों को याद रहे। फायदा क्या अगर कंपनी वंपनी का एग्जाम्पल यहाँ लिखा देती है, आप लोग याद ही नहीं रखते हो, ठीक है ना। चलो पिच इन क्या करते हैं, चलो उसने क्या बोले, हाँ, I am ready to pitch in for your birthday party, yeah. ठीक है बच्चों, चलो फिर उसी के साथ हम आते हैं, रुक जाओ क्विज कर लेते हैं पहले। चलो पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा, स्मेल अ रैट। छी मैम, रैट को स्मेल करने के लिए क्यों कह रहे हो, प्लीज? अरे कोशिश तो करो इसका करेक्ट आंसर करने की, करो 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 करो, करने की कोशिश करो। Smell a rat, talking nonsense, to reveal secrets, to suspect that something is wrong, to get momentum in a job. बताओ। बढ़िया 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 बढ़िया। चलो आ जाते हैं उसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इन कोल्ड ब्लड, ब्लड ठंडा है बच्चों, एग्जाम कोशिश करो करने की। वैसे IDIOMS कितने इंटरेस्टिंग है ना, कहता कुछ बोलता कुछ करता कुछ, क्या है ये? यही तो है खेल English का, मजेदार।
चलो हो गया है टाइम, तो आते हैं, कहाँ आते हैं? doubtnut के साथ क्विज पर। चलो <laughs> आ जाओ। स्मेलर एट, इसे स्मेल करना हमारा काम नहीं है, ये डॉगीज का काम होता है, ठीक है। चलो स्मेलर एट क्या होता है? रिवील सीक्रेट्स, हम्म, रिवील करना सीक्रेट। आपको पता है ना बेस्ट फ्रेंड्स जो शेयर करते हैं सीक्रेट्स कभी नहीं रिवील करने चाहिए, बैड मैनर्स, गलत, तो गलत ही कर दिया हमने इसको। बी है to suspect that something is wrong, कुछ तो वो कौन सा आता है वो सी आर, हाँ सी आई डी, कुछ तो घपला है दया, ऐसा है ना? <laughs> कुछ तो है, कुछ ऐसा था, हाँ हाँ, कुछ तो गड़बड़ है दया। <laughs> तो सस्पेक्ट करना, सस्पेक्ट करना कि कुछ गलत है। फिर आते नॉनसेंस बातें करना, मैम ये नॉनसेंस बातें नहीं करनी हम लोगों को, क्रॉस करो। टू गेट मोमेंटम मतलब वार्निंग मिल गई जॉब में, ओ माय गॉड। स्मेलर एट मतलब वार्निंग, मतलब अगर हमने स्मेल करा कुछ रैट, मतलब हमने कुछ इधर उधर देखा, हमने देखा कि हाँ कुछ तो गड़बड़ है बॉस, कुछ तो गड़बड़ है दया, कुछ काम करना पड़ेगा। तो करेक्ट आंसर क्या है बच्चों? ऑप्शन नंबर बी ऑप्शन। अब पता है आपको मनीषा मैम के साथ IDIOMS भी ना बहुत इंटरेस्टिंग लगने लग गए होंगे, है ना? अच्छा मुंह से तारीफ नहीं कर रही हूँ, वैसे आपको बता रही हूँ क्योंकि खेल खेल में पढ़ाती है मनीषा मैम। कुछ भी हो मैम को खेल खेल में पढ़ाने में मजा आता है। बच्चे जितना खुशी से पढ़ेंगे ना उतना अच्छे से उनको याद रहेगा। चलो next question, in cold blood, खून, ठंडे खून में। माय गॉड मैम क्या कह रहे हो, क्या बातें कर रहे हो? बच्चों, मेरे बच्चे मन के सच्चे, ये कोल्ड ब्लड मतलब ये नहीं होता कि तुम ठंडे खून में हो। इसका मतलब है full operation, unintentionally, deliberately, none of these. इसका करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर जल्दी बताइए। ठीक है, हम्म, मतलब क्या होता है कि ना कोल्ड वॉर भी होती है, कोल्ड ब्लड होता है, मतलब कुछ चीजें जान के करना। She did it in cold blood, किसी चीज को जान के किसी को परेशान करना, फ, फर, ऐसे जान के, मतलब समझ रहे हो, बार बार जान के वर्ड क्यों बोल रहे हो? ये ना फुल ऑपरेशन गलत, अनइंटेंशनली ना चाहते हुए, अरे कोल्ड ब्लड तो चाहते हुए होता है, गलत, नन ऑफ दिस गलत। करेक्ट आंसर क्या है बच्चों? Option number C is the correct answer with stars and cute C smiley.
ठीक है, तो चलो अब सुनो, आज की क्लास हमने यहीं पे खत्म कर दी है और कल वापस हम मीडिया पर आएंगे। लेकिन रुको रुको रुको, कल की बात तो मैं सुबह ग्यारह बजे बता दूंगी, अभी आपको तीन बजे चार बजे भी आना है, और नहीं आए तो फिर बताऊंगी मैं क्या करना है। चलो बाय। <laughs>